नमस्कार, shabd Sanchi के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। लोकार्पण के लिए तैयार रीवा एयरपोर्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 20 अक्टूबर को करेंगे शुभारंभ। रीवा में विवाद के बाद पति शिकायत लेकर गया थाने, पत्नी ने कर ली आत्महत्या। रीवा में मिलावट से मुक्ति के लिए चलाया जा रहा अभियान। रीवा में चोर पंप चोरी के बाद खरीदी गई दुकान में ही पहुंचे बेचने। सतना में धर्म परिवर्तन के लिए प्रेरित करने वाली तीन महिलाओं को पुलिस ने किया गिरफ्तार। चित्रकूट में श्रीरामलीला उत्सव का आयोजन 20 से 26 अक्टूबर तक। मैहर की मेडिकल छात्रा सृष्टि शर्मा का शव रूस से विशेष विमान से लाया गया। 68वीं राज्यस्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता में सतना को तीन गोल्ड समेत कुल 8 मेडल मिले। सीधी में 28 सूत्रीय मांगों को लेकर सरपंच संघ पहुंचा कलेक्ट्रेट, सौंपा ज्ञापन। दिल्ली में फिर बढ़ा एयर पॉल्यूशन, यमुना में निकल रहा जहरीला झाग। जम्मू-कश्मीर को स्टेटहुड के प्रस्ताव को एलजी की मंजूरी और राजनाथ बोले एआई से मिलिट्री ऑपरेशन में क्रांति की क्षमता। अब खबरें विस्तार से। रीवा की चुरहटा हवाई पट्टी का विस्तार हो चुका है और अब ये एक भव्य एयरपोर्ट का रूप ले चुकी है, जिसके निर्माण की प्रक्रिया पूरी हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार 20 अक्टूबर को बनारस से वर्चुअली रीवा एयरपोर्ट का लोकार्पण करेंगे। रीवा में लोकार्पण समारोह की तैयारियां तेजी से की जा रही हैं। उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल, जिनके स-, जिनके सतत प्रयास से रीवा एयरपोर्ट का निर्माण संभव हो पाया है, उन्होंने कहा कि रीवा एयरपोर्ट के शुरू होने से पूरे विंध्य के विकास को नया आयाम मिलेगा। हवाई सेवा की सुविधा से विंध्य में औद्योगिक विकास, सांस्कृतिक गतिविधियों, पर्यटन, कृषि आधारित उद्योगों की स्थापना तथा शिक्षा एवं स्वास्थ्य के क्षेत्र में तेजी से विकास होगा।
तो ऐतिहासिक क्षण कल विंध्य और रीवा की जनता के सामने उपस्थित रहेगा, जब रीवा में एयरपोर्ट के उद्घाटन के बाद विकास की उड़ान रीवा भरना शुरू करेगा। जैसे रीवा एयरपोर्ट ना होना ये विंध्य क्षेत्र की प्रगति न होने का एक बहुत बड़ा कारण माना जाता था। मैं जब उद्योग मंत्री था और मैं रीवा में उद्योगपतियों से कहता था कि आगे भोपाल और इंदौर के अलावा रीवा में भी आइए, तो मुझसे पूछते थे रीवा में एयरपोर्ट है क्या, तो मैं निरुत्तर हो जाता था। लेकिन कितना अच्छा संयोग है कि कल रीवा एयरपोर्ट का प्रधानमंत्री जी उद्घाटन करेंगे, मुख्यमंत्री जी उपस्थित रहेंगे और चार दिन बाद उद्योगपति आ रहे हैं, जिनको हम रीवा में निवेश के लिए आमंत्रित कर रहे हैं, तो उनसे हम कहेंगे कि अब रीवा में एयरपोर्ट भी बन गया है, अब आइए और रीवा में जो विकास की और उद्योग की संभावनाएं हैं उस पर आप लोग अपना निवेश करिए। अभी पाँच नवंबर से नियमित उड़ान रीवा से भोपाल, भोपाल से रीवा, रीवा से खजुराहो, खजुराहो से लखनऊ, लखनऊ से फिर खजुराहो, फिर रीवा, रीवा से फिर भोपाल, और इस प्रकार से ये अभी शुरू होगा। उन्नीस सीटर का प्लेन शुरू होगा पाँच नवंबर से, क्योंकि पंद्रह दिन लगते हैं उसके, वो सारी फॉर्मेलिटीज़ उद्घाटन के बाद डीजीसीए वो सारी फॉर्मेलिटीज़ करता है, तो बीस को उद्घाटन हो रहा है तो पाँच नवंबर से नियमित उड़ान शुरू हो जाएगी। और फिर अगले महीने जो नए टेंडर हो रहे हैं उसमें रीवा इंदौर, रीवा हैदराबाद और रीवा से दिल्ली के रूट पर बहत्तर सीटर प्लेन चलाने के लिए टेंडर होगा। और आने वाले दो चार महीने के अंदर यहाँ से बहत्तर सीटर प्लेन भी साउथ में हैदराबाद से जुड़ जाएगा, दिल्ली से जुड़ जाएगा, इंदौर से जुड़ जाएगा और फिर ये सिलसिला लगातार चलता रहेगा।
रीवा में सिटी कोतवाली थाना अंतर्गत कटरा मोहल्ले में एक महिला ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। महिला पूजा पांडे का कुश कुमार पांडे के साथ प्रेम विवाह हुआ था। पति द्वारा आरोप लगाया गया है कि शादी के बाद सभी त्योहार उसकी पत्नी मायके में मनाती थी। उनके बीच अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते थे, जिसकी वजह से जिसकी वजह मौसेरे भाई को बताया जा रहा है, जिससे वो अक्सर बात करती थी। बीती रात पति ने उसे बात करते हुए पकड़ लिया, जिस पर दोनों के बीच कहासुनी हुई और सुबह जब पति रिपोर्ट दर्ज कराने सिटी कोतवाली थाने पहुंचा तो इधर पत्नी ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। रीवा में इन दिनों मिलावट से मुक्ति अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत मिलावटी खाद्य पदार्थ और खाद्य पदार्थों के निर्माण में स्वच्छता का ध्यान न रखने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। खाद्य विभाग की टीम द्वारा निरीक्षण के दौरान कारखानों और खाद्य सामग्री की दुकानों में साफ सफाई नहीं पाई गई। इस दौरान टीम ने खाद्य पदार्थों के सैंपल भी जांच के लिए कलेक्ट किए हैं। रीवा में चोर बीती रात दो सबमर्सिबल पंप चोरी करने के बाद सुबह उसका सौदा करने उस दुकान में पहुंच गए जिस दुकान से मोटर खरीदी गई थी, जिसके बाद दो आरोपियों को दुकानदार ने पकड़ लिया, जबकि तीसरा वहां से फरार हो गया। घटना सिविल लाइन थाना क्षेत्र में स्थित बस स्टैंड के पास गोपाल दास हीरानंद एंड सन्स की है। पकड़े गए दोनों आरोपियों को पुलिस के हवाले किया गया है। अब पुलिस तीसरे आरोपी की तलाश कर रही है। बीमारी से निजात पाने के लिए धर्म परिवर्तन के लिए प्रेरित करने और प्रलोभन देने के मामले में सतना पुलिस ने तीन महिलाओं को गिरफ्तार किया है।
सतना की कोलगवां थाना पुलिस ने शहर के नई बस्ती मोहल्ले से तीन महिलाओं को धर्म परिवर्तन कराने की कोशिश करते हुए पकड़ा है। पकड़ी गई महिलाओं में सोनू साकेत, पार्वती साकेत और अर्चना साकेत शामिल हैं। तीनों महिलाएं सतना में एक ही मोहल्ले की रहने वाली हैं। तीनों ही एक साथ शहर के मोहल्लों में घूम घूम कर मिशनरी के पर्चे बांटती थीं और लोगों को वरगला रही थीं। कोलगवां टीआई सुदीप सोनी ने बताया कि आदर्श त्रिपाठी की शिकायत पर महिलाओं के खिलाफ मध्य प्रदेश धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग की तरफ से ग्वालियर में हुई अड़सठवीं राज्य स्तरीय ताइक्वांडो स्कूल शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसके वुशु स्पर्धा में सतना के खिलाड़ियों ने तीन गोल्ड समेत आठ मेडल जीते। गोल्डन गर्ल अस्मी ने ताइक्वांडो के बाद वुशु में भी राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में अपने वर्ग में गोल्ड मेडल जीतकर मार्शल आर्ट की दोनों विधाओं में स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड बनाया। सीधी जिले में शनिवार को सरपंच संघ के जिला अध्यक्ष गणेश सिंह के नेतृत्व में करीब 50 सरपंच अपनी 28 सूत्रीय मांगों को लेकर कलेक्ट्रेट मुख्यालय पहुंचे, जहां राष्ट्रपति के नाम गोपद बनास तहसीलदार जानवी शुक्ला को मांग पत्र सौंपा है। ज्ञापन में सरपंच संघ ने आठ बिंदुओं को लेकर मांग रखी। चित्रकूट में संस्कृति विभाग द्वारा 20 से 26 अक्टूबर तक श्री राम कथा के विविध प्रसंगों का श्री रामलीला उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। सात दिवसीय श्री रामलीला उत्सव में लीला मंडल रंगरेज कला संस्थान उज्जैन के कलाकारों द्वारा श्री राघव प्रयाग घाट, नया गांव, चित्रकूट श्री रामलीला के विभिन्न प्रसंगों का मंचन किया जाएगा। साथ ही श्री राम राजा सरकार, श्री राम के 36 गुणों का चित्रकथन प्रदर्शनी और श्री राम कथा के चरितों आधारित पाँच दिवसीय व्याख्यान का आयोजन भी किया जा रहा है। मैहर के रहने वाली एक 22 साल की मेडिकल छात्रा सृष्टि शर्मा की रूस में एक सड़क हादसे में मौत हो गई थी। करीब डेढ़ हफ्ते पूर्व हुई मौत के बाद परिजन ने सरकार से सृष्टि का शव वापस मैहर लाने की गुहार लगाई थी, जिसके बाद केंद्र और प्रदेश सरकार की मदद से आज मृतका का शव विशेष विमान से सतना लाया गया, जहां से एम्बुलेंस द्वारा शव को मैहर ले जाया गया, जहां अंतिम संस्कार किया जाएगा। मुरैना के इस्लामपुरा में एक मकान में विस्फोट हो गया। धमाका इतना तेज था कि मकान भरभरा कर गिर गया। आसपास के मकान भी चपेट में आ गए। मलबे में कई लोग दब गए। घटना शनिवार दोपहर करीब 12 बजे की है। सूचना मिलते ही प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची। जेसीबी की मदद से मलबा हटाने का काम शुरू कर दिया गया। रेस्क्यू के चलते पूरे क्षेत्र की बिजली सप्लाई बंद कर दी गई, जिस घर में ये धमाका हुआ वो निरंजन राठौड़ का है। पहले पटाखे बनाते समय विस्फोट की जानकारी सामने आई थी। बाद में पुलिस ने बताया कि घर के अंदर रखे सिलेंडर में विस्फोट हुआ। ग्वालियर के बिजौली सुपावली में एक आरोपी ने अपने पुरखों की चार बीघा जमीन को बेचकर 12 बोर की दोनाली पंप एक्शन गन खरीदी और रंगदारी दिखाते हुए एक युवक पर फायरिंग कर दी। बदमाश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दिल्ली एनसीआर में शनिवार सुबह एयर क्वालिटी में काफ़ी गिरावट देखी गई। एयर क्वालिटी इंडेक्स 300 पॉइंट को पार कर गया। सुबह आसमान में धुंध छाई रही और लोगों को सांस लेने में भी परेशानी महसूस हुई। उधर यमुना नदी में जहरीला झाग लगातार दूसरे दिन भी नजर आ रहा है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने कहा कि सर्दी बढ़ने की वजह से दिल्ली एनसीआर की एयर क्वालिटी खराब हो रही है। दो दिन से पॉल्यूशन का स्तर बढ़ रहा है। इससे लोगों को गले में दर्द, सांस लेने में दिक्कत और आंखों में जलन हो रही है। इसी के साथ त्वचा से जुड़ी बीमारियां होने का भी खतरा बढ़ जाता है। जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा दिए जाने के प्रस्ताव पर उपराज्यपाल ने शनिवार को मंजूरी दे दी। गुरुवार को राज्य के दर्जे की बहाली के लिए मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्लाह की कैबिनेट ने प्रस्ताव पास किया था। डिप्टी सीएम सुरेंद्र कुमार चौधरी ने कहा कि केंद्र को अपना वादा पूरा करना चाहिए और राज्य का दर्जा बहाल करना चाहिए। ये हमारा अधिकार है, हम वही मांग रहे हैं जो उन्होंने पहले ही वादा किया था। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में मिलिट्री ऑपरेशन में क्रांति लाने की क्षमता है। एआई पहले से अनुमान लगाकर विश्लेषण कर सकता है। उसके पास स्वतंत्र डिसीजन मेकिंग सिस्टम भी है। राजनाथ सिंह ने ये बात शनिवार को दिल्ली में आयोजित बासठवें राष्ट्रीय रक्षा महाविद्यालय पाठ्यक्रम दीक्षांत समारोह में कही। मौसम की बात करें तो मध्य प्रदेश में मानसून विदा हो चुका है, लेकिन दक्षिणी हिस्से के जिलों में बारिश जारी है। ट्रफ और साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम के एक्टिव होने से ऐसा मौसम है। शुक्रवार को छिंदवाड़ा, धार, खंडवा और बालाघाट में बारिश हुई। शनिवार को इंदौर, जबलपुर और नर्मदापुरम संभाग के 12 जिलों में बूंदाबांदी हुई। मौसम विभाग के अनुसार ट्रफ मध्य पूर्व अरब सागर के ऊपर एक्टिव है, जो लो प्रेशर एरिया के रूप में बदल जाएगा। ये मध्य प्रदेश के दक्षिणी हिस्से से करीब है, इस वजह से बारिश हो रही है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ। जुड़े रहिए shabd Sanchi से। स्वतंत्र और निष्पक्ष पत्रकारिता के लिए आप हमें सुपर थैंक्स भी दे सकते हैं। धन्यवाद।